नमस्कार साथियों, मैं रितेश कुमार सिंह आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं ब्रह्मास्मि यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम लोग थोड़ा सा ना पत्नी के बारे में बात करेंगे, क्योंकि कई बार पत्नी को लेकर के लोगों के मन में ये संशय रहती है कि पता नहीं पत्नी कैसी मिलेगी, मेरा लाइफ कैसा होगा, और जिनको मिल गई है उनको भी पता है कि कैसा उनका लाइफ चल रहा है। तो हम उसी प्रकार से बात करेंगे यहाँ पे पत्नियों की प्रकार की। तो पत्नियों की प्रकार के बारे में अगर हम बात करेंगे और थोड़ी सी चीज़ों को शुरू करेंगे तो उससे पहले हम थोड़ी सी कुछ कहानी के बारे में देखेंगे। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये हमारे ऐतिहासिक ग्रंथ में है। और जैसा कि आप लोगों ने महात्मा बुद्ध का नाम सुना होगा, तो उसमें एक बौद्ध धर्म का ग्रंथ है अंगुत्तर निकाय, ठीक है। अंगुत्तर निकाय की अगर बात करेंगे, इसी से हमें सोलह महाजनपद के बारे में भी जानकारी मिलती है। तो इसी अंगुत्तर निकाय थर्ड में एक कथा संकलित किया गया है। इस कथा में हमें यह जानकारी मिलती है कि एक बार जो महात्मा बुद्ध हैं वो श्रावस्ती के जो गहपति थे अनाथ पिंडक, उनके घर पे ठहरे हुए थे। जब महात्मा बुद्ध उनके घर पे ठहरे हुए थे तब उन्होंने पाया कि घर में बहुत हंगामा मचा हुआ है, एकदम जम करके चल रहा है। उन्होंने जब ये पूछा तो पूछने पर यह पता लगा कि पूरा हंगामा का जो जड़ है वो उसके घर में जो उसकी बहू है सुजाता, उसी का हाथ था। वह भी एक धनाढ्य परिवार से, यानी कि धनिक मनिक परिवार से आती थी, लेकिन वह थोड़ी सी उदंड और उच्छृंखल व्यवहार की थी। न तो वह अपने पति का कहना मानती थी और न ही अपने सास ससुर तथा किसी अन्य का। अनाथ पिंडक ने बुद्ध से उसे समझाने के लिए अनुरोध किया और तब बुद्ध जब उसको समझाने के लिए गए तो उन्होंने, बुद्ध ने सुजाता से कहा कि पत्नियां सात प्रकार की होती हैं। अब आप लोग यहां से चूज करिएगा कि कौन-कौन सी पत्नी किसके पास है, किस प्रकार की भयानक और किस प्रकार की अच्छी पत्नी किसके पास है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा और आप लोग खुद डिसाइड करिएगा कि जिनका विवाह हो चुका है उनके पास उनकी कौन सी पत्नी है और जिनका नहीं हुआ है उनका कौन सी पत्नी चाहिए। तो हम बात कर रहे हैं, बुद्ध ने सुजाता से कहा कि जो पत्नियां होती हैं वो कितनी प्रकार की, तो सात प्रकार की होती है, जिसमें से कुछ स्वीकार्य की श्रेणी में आती हैं और कुछ स्वीकार्य की श्रेणी में नहीं आती हैं। जैसा हम सबसे पहले बात करेंगे वधिक प्रकार की पत्नी, यानी कि कातिल जैसी। समझिए इसका गुण क्या है कि ये वो पत्नी है जो क्रूर होती है, दयाविहीन होती है, हत्यारिन होती है और यही उसकी मूल प्रवृत्ति है। वह रात में अपने पति को छोड़कर दूसरों के साथ अपना समय गुजारती है, उसे पैसे से खरीदा भी जा सकता है, यानी कि एक तरीके से ये वेश्या है। दूसरी बात करेंगे चोर सम, यानी कि चोर जैसी पत्नी। कहने का मतलब यह है कि पत्नी, ये वो पत्नी होती है जो अपनी पति के पैसे को चुराती है और उसे गरीब बनाकर उसका नाश कर देती है। अरे बात समझ में, यानी कि हमेशा हमेशा के लिए नाश हो जाता है बेचारा, क्या करे, वो पैसा पॉकेट में रखता है और पर्स सुबह में गायब। आजकल बहुत सारे रील्स भी बन रहे हैं पत्नियों के ऊपर जो पैसा गायब हो जाता है।
तीसरी जो किस्म की पत्नी है वो अय्यास किस्म की पत्नी है, यानी कि उपपत्नी जैसी है। कहने का मतलब है कि पत्नी जो आलसी होती है, भोग विलास में हमेशा समय व्यतीत करती है और भोग विलास में ही लिप्त रहना चाहती है, अनावश्यक गप सप करती है बैठ करके, अरे बहिना उनका देखिए क्या हाल है, उन्होंने आज ये कहा परसों वो कहा, इस टाइप से गपशप होते रहता है और जोर जोर से बोलती है। घर में आ जाए तो पूरा मोहल्ले को पता लग जाएगा कि हाँ घर में कोई है। तथा कटु भाषिणी भी होती है, उसको देखकर पति निराश और हताश हो जाता है, बेचारा कुछ नहीं कर सकता है। और वैसे भी कहा जाता है कि विवाह जो है पंद्रहवां संस्कार है और उसके बाद फिर बस एक ही संस्कार बचता है हिंदू धर्म के अनुसार। खैर चलिए, तो ये जो तीन प्रकार की जो अभी मैंने पत्नियों के बारे में बताया, तो ये समाज में स्वीकार्य नहीं है, यानी कि इस प्रकार का पत्नी नहीं होना चाहिए। आगे जब हम बढ़ेंगे, चौथी प्रकार की पत्नी की बात करेंगे तो वो मातृ सम पत्नी है, यानी कि बिल्कुल मां जैसी है, यानी कि ये वो पत्नी होती है जो अपने पति के जान माल की रक्षा उस प्रकार करती है जिस प्रकार एक मां अपने बच्चों की रक्षा करती है। अरे बात समझ में? पांचवें प्रकार की अगर हम पत्नी की बात करेंगे तो भगनी संपत्नी है, यानी कि बहन जैसा, यानी कि ये वो पत्नी होती है जो अपने पति के साथ उसी प्रकार सम्मान से पेश आती है जिस प्रकार एक छोटी बहन अपने बड़े भाई का आदर करती है। जबकि छठे प्रकार की पत्नी की बात करेंगे तो मित्र संपत्नी है जो अच्छे कुल से आती है, अपने पति के प्रति निष्ठावान रहती है और उससे मिलने पर उसी प्रकार आनंदित होती है जिस प्रकार एक मित्र बहुत दिनों बाद दूसरे मित्र से मिलने पर आनंदित होता है। तो जाहिर सी बात है कि इस प्रकार की पत्नी समाज में स्वीकार्य है। और जो सेवेंथ या सातवें नंबर की जो पत्नी है, दासी सम अर्थात गुलामों जैसी पत्नी जो शांत स्वभाव की होती है, बड़ी धैर्यवान होती है, आज्ञाकारिणी होती है और पति से कुछ इधर उधर हो जाता है तो भी बहुत ज्यादा नहीं बोलती हैं। तो कहने का मतलब है कि ये सात प्रकार की पत्नी, हालांकि हम दासी सम पत्नी को तो नहीं कहेंगे कि वर्तमान समय में कोई पत्नी दासी सम हो, लेकिन मित्रवत तो हो सकती है, मातृ सम तो हो सकती है, भगनी सम तो हो सकती है। तो कहने का मतलब है कि इसमें से जो शुरुआती हमने तीन प्रकार की पत्नियों के नाम बताए, या सॉरी नाम नहीं तरीके जो बताए, जिस प्रकार का उनका गुण है उसके अंदर, तो अगर ऐसी पत्नी मिल गई आपको तो समझिए कि आपका जीवन नरक है, मतलब स्वर्ग का रास्ते सारे बंद हो जाएंगे, यहां तो छोड़िए आगे भी बंद रहेंगे, ठीक है, क्योंकि इतने आप प्रताड़ित रहेंगे कि अगले छह जन्म तक आप शादी करने का नाम नहीं लेंगे। तो इसमें से पहले तीन प्रकार की जो पत्नियां हैं वो मृत्यु के बाद नरक में जाती हैं। ये मैं नहीं, ये महात्मा बुद्ध ने सुजाता को समझाया। जबकि बाकी चार प्रकार की जो पत्नियां हैं मरने के बाद स्वर्ग जाती हैं। बुद्ध से इस प्रकार के वचन सुनने के बाद सुजाता जो थी अनाथ पिंडक की जो बहू थी, दासी संपत्नि बनने का निर्णय ले लिया। यह घटना का, देखिए वास्तव में यह हुई हो या नहीं हुई हो यह नहीं पता है, ठीक है, हो सकता है कि यह घटना हुई भी हो नहीं भी हुई हो, यह महत्व नहीं रखता, किंतु यह कहानी वास्तव में पति और पत्नी के बीच में जो एक विभिन्न प्रकार के संभावित संबंध होते हैं उसका वर्णन करता है। जैसे कि हम सुजाता की बात करते हैं तो सुजाता आरंभ में एक आदर्श पत्नी नहीं थी। यह दर्शाता है कि उस समय समाज में उस कोटि की अन्य नारियों का अस्तित्व था, यानी कि प्रथम जो तीन प्रकार की जो नारियां थी उनका अस्तित्व था। सुजाता द्वारा पत्नी के सर्वाधिक अधीनस्थ प्रकार की पत्नी बनना स्वीकार करना शायद इन ग्रंथों के रचनाकारों के मन में बैठी जो पत्नी की आदर्श है उसी को यह प्रदर्शित करता है। अरे बात समझ में, इस कथा में पति और पत्नी के बीच कई प्रकार के रोचक संबंधों की कल्पना की गई है। किसकी हम बात कर रहे थे? तो हम यहां पे बात कर रहे थे जो अभी हमने आप लोगों के बौद्ध ग्रंथ का नाम लिया था, ठीक है, तो हम उसी की बात कर रहे हैं। तो दोस्तों ध्यान रखना है कि किस प्रकार की पत्नी का आपको चुनाव करना है और कैसी पत्नी के मिलने के बाद आपका जो जीवन है यहीं पे इसी धरती पे ही स्वर्ग में तब्दील हो जाएगा और कैसी पत्नी मिलने के बाद आपको मतलब नरक में जाना पड़ सकता है। तो दोस्तों फिर आज की जो ये एक इंफॉर्मेटिव और रोचक जो जानकारी रही इसको यहीं पे रखते हैं और मिलते हैं अगले किसी रोचक जानकारी के साथ किसी अगले वीडियोस में। तो अगर ये पसंद आया हो तो जल्दी से जल्दी अपने दोस्त, भाई बंधु, मित्र सभी को शेयर कर दीजिए और बोलिए कि ब्रह्मास्मि चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें। और इसी पे हमारा एनसीईआरटी का भी बैच चल रहा है जो कि बिल्कुल अभी ऑफर में है, तो फटाफट इक्यावन रुपीस में जो हमने एनसीईआरटी का बैच दिया है बिना देर गंवाए या बिना समय गंवाए फटाफट जाकर के उसको खरीद लेना है, क्योंकि एक बार मौका मिस हो जाने के बाद फिर ये दोबारा नहीं मिलेगा। तो इसी प्रकार की रोचक जानकारी के साथ आप हमारे साथ जुड़े रहिए, इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले किसी रोचक जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।